नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube के इस चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं इस चैनल पे आयुर्वेदिक पौधे और उनके आयुर्वेदिक उपचार बताता हूं। तो दोस्तों, आपसे निवेदन है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको दबा करके सब्सक्राइब हो जाइए और जो साइड में घंटे का बटन दिख रहा है उसे भी ऑन कर दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो आसानी से मिलते रहेंगे। कड़ी में मैं आज आपके सामने लेकर के आया हूँ बहुत ही शानदार और चमत्कारिक पौधा, जिसको शास्त्रों में यह भी कहा जाता है कि इसमें स्वयं भगवान ब्रह्मा का निवास होता है। शायद अब आप तो समझ ही गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं ब्रह्म कमल के बारे में। दोस्तों, आप वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं यह साक्षात ब्रह्म कमल का पौधा है और उसके फूल। दोस्तों, आप इसके फूलों को अगर अच्छे से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि यह एक प्रकार का ब्रह्मांड जैसा ही दिखाई देगा। हाँ, एकदम सितारों की तरह ही दिख रहा है। वैसे तो दोस्तों, यह कमल आपको सिर्फ और सिर्फ हिमालय में ही देखने को मिलेगा, पर यह जो वीडियो आप देख रहे हैं यह मध्य प्रदेश के एक छोटे से घर का है जहां यह फूल खिला है। दोस्तों, इस कमल की एक खास बात यह है कि यह सिर्फ मध्यरात्रि में खिलता है, कभी-कभी तो यह खिलता भी नहीं है। सालों इंतजार करने के बाद भी इसमें फूल नहीं दिखेगा। इसके फूल आधी रात में ही खिलते हैं और सुबह होती ही इसके फूलों की जो पंखुड़ियाँ होती है वो बंद हो जाती है। दोस्तों, यह फूल 12 सालों में एक बार ही खिलता है और यह कमल मिट्टी में रहता है। यानी आप समझ सकते हैं कि यह जो कमल का फूल आप देख रहे हैं सिर्फ मिट्टी में ही खिलता है। बाकी के जो भी जितने भी कमल होते हैं वो तालाब या फिर नदी नदी या जिस जगह पर पानी का स्टोरेज होता है उस जगह पर ही खिलता है। लेकिन यह एक ऐसा कमल का फूल है जो सिर्फ धरती से ऊपर ही खिलता है। तो चलिए जानते हैं इसकी पवित्रता और शुभता क्या, आखिर लोगों को क्या मानना है। भाग्यशाली व्यक्ति ही इसे खिलते हुए देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर यह खिल रहा हो तो सिर्फ उस भाग्यशाली इंसान को ही खिलते हुए देखता है। यह उन्हें सुख समृद्धि से भर देता है। ब्रह्म कमल का खिलना एक अनोखी घटना है। यह अकेला ऐसा कमल है जो रात में खिलता है और सुबह होते ही मुरझा जाता है। सुगंध, आकार और रंग में यह एकदम अद्भुत की तरह दिखता है। भाग्योदय की सूचना देने वाला यह पुष्प पवित्रता और शुभता का प्रतीक भी माना जाता है। जिस प्रकार बर्फ से ढका हिमालय क्षेत्र देवताओं का निवास माना जाता है, उसी तरह बर्फीले क्षेत्र में खिलने वाले इस कमल के फूल को देव पुष्प भी माना जाता है। अब इसकी धार्मिक मान्यता क्या कहती है? धार्मिक मान्यता यह कहती है ब्रह्म कमल अर्थात ब्रह्मा का कमल, यह फूल माँ नंदा का प्रिय पुष्प है, इसलिए इसे नंदाष्टमी के नाम समय पर ही इसे तोड़ा जाता है और इसके तोड़ने के भी सख्त नियम होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप इनको कभी भी नहीं तोड़ सकते, इनके लिए एक खास नियम होता है। कहा जाता है कि आमतौर पर फूल सूर्यास्त के बाद खिलते हैं, पर ब्रह्म कमल एक ऐसा फूल है जिससे खिलने के लिए सूर्य के अस्त होने का इंतजार करना पड़ता है। ब्रह्म कमल को अलग अलग जगहों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे उत्तराखंड में इसको ब्रह्म कमल, हिमालय में हिमाचल में इसे कहते हैं दूधा फूल, कश्मीर में गलगल और नाम से जाना जाता है।
तो दोस्तों, ये तो हुई इसकी पहचान। अब जानते हैं इसके आयुर्वेदिक गुण क्या क्या हैं। जी हाँ दोस्तों, अब इसके आयुर्वेदिक गुणों के बारे में हम जानते हैं। तो दोस्तों, कहा जाता है कि इसके फूलों से जो पानी की बूंद टपकती है वो अमृत के समान ही होती है। दोस्तों, ब्रह्मा कमल औषधि गुणों से भी परिपूर्ण है। अगर इसके फूलों को सुखा करके कैंसर रोगियों के दवा के रूप में दिया जाए तो कैंसर जैसी घातक बीमारी भी ठीक हो जाती है। इसके निकलने वाले पानी को पीने से शरीर की सारी थकान भी मिट जाती है। साथ ही पुरानी खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी को भी यह ठीक करने में इस, इसमें क्षमता होती है। इसके फूल की विशेषता यह है कि जब यह खिलता है तो इसमें ब्रह्मदेव तथा त्रिशूल की आकृति बनकर उभर कर आती है। ब्रह्म कमल ना तो खरीदा जा जाना चाहिए और ना ही इसे बेचा जाना चाहिए। इस फूल को देवताओं का प्रिय पुष्प माना जाता है और इसमें जादुई प्रभाव भी होता है। इस दुर्लभ पुष्प की प्राप्ति आसानी से नहीं होती। हिमालय में खिलने वाला यह पुष्प देवताओं के आशीर्वाद सरीखा है। इसका खिलना देर रात आरंभ होता है तथा 10 से 11 बजे तक यह पूरा खिल जाता है और मध्य रात्रि से इसका बंद होना शुरू हो जाता है और सुबह तक यह मुरझा चुका रहता है। इसकी सुगंध प्रिय होती है। इसकी पंखुड़ियों से टपकता हुआ जल अमृत के समान होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ब्रह्म कमल का इस्तेमाल करते हैं तो यह भूख भी बढ़ाता है। इसका टेस्ट चाहे कड़वा ही क्यों ना हो, लेकिन इसमें न्यूट्रिशन ज़्यादा मात्रा में होते हैं। इसके फूल रोजाना खाने से भूख ना लगने की समस्या भी दूर हो जाती है। अगर छिल गया हो या कट गया हो तो उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। छिलने या कटने पर उस स्थान पर ब्रह्म कमल का फूल या उसका रस लगाने से यह एक, एक, एक प्रकार का एंटीसेप्टिक का काम भी करता है, जो घाव को जल्दी भरने का काम करता है। बुखार आने पर, बुखार आने पर भी आप इसके फूलों का इस्तेमाल, रस का सेवन कर सकते हैं। इस फूल के रस का सेवन करने से बुखार को दूर करने में मदद मिलती है। यह बुखार के इलाज के लिए दवाई से कम नहीं है। आप इसको जो है इसका अर्क निकाल करके 50 एम एल की मात्रा रोगियों को दीजिए तो उससे बुखार जो है हमेशा जड़ के लिए खत-, जड़ से ही खत्म हो जाता है। यौन रोगियों को भी मुक्ति दिलाता है। ज़्यादातर स्त्री और पुरुष में अब यौन रोगों से ग्रसित होने के कारण और लक्षण दिख रहे हैं, जिसके कारण से ब्रह्म कमल का फूल का सेवन अगर वो, वो रोगी करे तो उनको सारी यौन समस्याओं से निजात मिल जाती है। यूटीआई इन्फेक्शन भी दूर करता है। जी हाँ, यूटीआई इन्फेक्शन होता है मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन। जी हाँ दोस्तों, अगर मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन हो गया है तो आप इसका ब्रह्म कमल का फूल का अर्क निकाल करके स्त्री या पुरुष दोनों को खिलाइए तो यूरिन इन्फेक्शन भी दूर हो जाता है। हड्डियों के लिए भी यह फायदेमंद है। इस फूल की पत्तियों में जैसे कि किसी व्यक्ति में अगर हड्डियों में दर्द होता है तो इसका फूल की पत्तियों को खाने से हड्डी में होने वाले दर्द भी खत्म हो जाता है। सर्दी जुकाम में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दी जुकाम में इसका फूल का जूस आप पी लीजिए। यह इसकी तासीर जो होती है, फूल की जो तासीर होती है वह गर्म होती है, इसलिए सर्दी जुकाम में यह बहुत जल्दी आपको आराम दे देती है। लीवर का इन्फेक्शन भी यह दूर कर देती है। लीवर के इन्फेक्शन के लिए आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, तो लीवर के लिए आपका इसका फूल का सूप बना करके आपको पीना है, जिससे अगर कितना भी लीवर इन्फेक्शन हो वह ठीक कर देती है।
तो दोस्तों, आपने देखा यह एक प्रकार से यह अमृत के समान ही है, फूल भी अमृत के समान है, इसका देखना भी अमृत के समान है और इसका जो है, इसकी पत्ती भी अमृत के समान है। तो दोस्तों, आप इसको अपने घर पे अगर कहीं आपको मिल जाए तो आप इसका घर पे आसानी से लगा भी सकते हैं। आप इसकी डंठल या पत्तियाँ लेकर के पत्तियों पर भी, इन पत्तियों को भी लगाया जा सकता है आसानी से। तो आप इनका घर पे लगाइए अगर कहीं आपको मिल जाता है तो। तो दोस्तों, ये तो हमने बता दी ब्रह्म कमल के बारे में कुछ जानकारियाँ दे दी। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर फिर मिलेंगे किसी और नए आयुर्वेदिक पौधे के साथ दोस्तों। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। हर हर महादेव।